नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा। अब तक तो आपने न्यूज़ सुनी ली होगी कि Israel is at war. Hamas ने अटैक किया इसराइल पे रातों रात, एक्सपेक्टेड नहीं था और तीन सौ से ज़्यादा लोगों की जान गई, कई हज़ार लोग घायल हुए और ये अटैक कंटिन्यूसली चल रहा है। टोटली अनएक्सपेक्टेड अटैक था और ये हुआ जब हमारी मार्केट्स बंद हो चुकी थी फ्राइडे को रात को। तो इसके बाद अब क्या इम्पैक्ट होगा अगले वीक मार्केट्स पे। लास्ट ईयर हमने देखा था कि जब यू एस इन्वॉल्व हुआ था रशिया यूक्रेन वॉर में तो ज़्यादा इम्पैक्ट आया था, जबकि जब वॉर स्टार्ट हुई थी तो इतना इम्पैक्ट नहीं था। तो इस वाले मामले में भी यू एस ऑलरेडी इन्वॉल्व हो चुका है, छह बिलियन डॉलर की मदद करने के लिए बोल दिया उन्होंने शायद इसराइल को, ऐसा कुछ। तो इसमें मल्टीपल कंट्रीज इन्वॉल्व हो रही है। देखो, रशिया वॉर का एक और इम्पैक्ट होने का कारण था, हमारी मार्केट जब गिरी थी वो था CrudeOil के प्राइसेस में स्पाइक। दस परसेंट दुनिया का CrudeOil रशिया प्रोड्यूस करता है। अब इसराइल से डायरेक्टली तो CrudeOil का कोई लेना देना नहीं है, बट इस वॉर में अगर ये होती है, मामला एस्केलेट होता है, तो सऊदी जो कि एक बहुत बड़ा ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन है और इसराइल का पड़ोसी देश है, इसराइल से कोई खास बनती नहीं है इसकी, और ये अगर सपोर्ट में आता है हमस के, तो यहाँ पे होगा क्या कि यू एस, सऊदी, इसराइल और ये मल्टीपल नेशंस का मामला हो जाएगा। अगेन जियोपॉलिटिकल टेंशन, जब तक टेंशन रहती है, अनसर्टेनिटी रहती है, तो मार्केट्स उसको पॉजिटिवली नहीं लेती है और इस कारण से मार्केट में CrudeOil के प्राइसेस तो स्पाइक कर ही सकते हैं। और अगर ऐसा होता है तो हमारी मार्केट्स गिरे या ना गिरे, चढ़ने के लिए थोड़ा टाइम ले सकती है, सबड्यूड रह सकती है और कुछ पर्टिकुलर स्टॉक सेक्टर्स हैं जिन पे बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। देखो, हमारी कंट्री में अभी रिसेंटली जी ट्वेंटी का जब इवेंट हुआ था तो बहुत सारी अनाउंसमेंट हुई थी, जिसके बाद एक रेलवे नेटवर्क इंडिया से यूरोप तक का बनेगा, इसके बारे में बात हुई थी, जो इसराइल से होते हुए जाने वाला था। Then यहाँ पे अडानी, अगर हम बात करें तो अडानी का सबसे बड़ा बिजनेस है अडानी पोर्ट्स, पोर्ट्स का बिजनेस। उन्होंने लास्ट ईयर इसराइल में एक बहुत बड़ा कोई पोर्ट है उसको एक्वायर करने की बात की थी, जो अभी इस वॉर के बाद अगेन अफेक्ट होगी। इसी तरह इंफोसिस का और कुछ और I T companies का कुछ बिजनेस का पार्ट ईस्ट इंडिया वाले जो नेशन है यहाँ पे जो है, इसराइल हो गया, सऊदी हो गया, इनसे आता है, तो इसको भी अफेक्ट होगा। तो कुल मिला के काफी सारे सेक्टर्स है जो अफेक्ट हो सकते हैं। Then paint stocks जैसे एशियन पेंट्स, बर्जर पेंट्स, अगर CrudeOil के प्राइस बढ़ते हैं, इनफैक्ट टायर वाले stocks भी जैसे अपोलो टायर्स, इन पे भी अफेक्ट होगा। तो यहाँ पे मामला जो है कितना बढ़ेगा ये तो अभी जैसे जैसे डेवलपमेंट होगी पता पड़ेगा, but things are looking little again going wrong. यहाँ पे जियो पॉलिटिकल जो टेंशन है ये बढ़ रहा है वापस। तो अगर यहाँ पे कोई फॉल आता है तो यहाँ पे हो सकता है बाइंग की अपॉर्चुनिटी बने, but we'll have to see किस तरह से सपोर्ट रेजिस्टेंसेस काम करते हैं। टेक्निकल्स अपनी जगह है, ये फंडामेंटली किस तरह से चेंज करता है कंपनीज के बिजनेस को, कितनी लंबी ये चलती है और कितनी कंट्रीज इसमें इन्वॉल्व होती है, मामला एस्केलेट होता है कि नहीं, इन सबको हमें देखना पड़ेगा। कुल मिला के मैं ये कह सकता हूँ कि इनिशियल रिएक्शन मार्केट डेफिनेटली दे सकती है और जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि शायद बड़ी तेजी हो जाए मंडे को, हो सकता है अगर मार्केट गैप से खुले तो प्रॉफिट बुकिंग में आ जाए because of this, और अगर मार्केट फ्लैट खुले तो चढ़ने में थोड़ा रुकावट ले। यहाँ पे आपको मैं शॉर्ट सेलिंग की राय अभी नहीं दूंगा because our markets have fallen recently और सपोर्ट्स के हम काफ़ी करीब हैं। बट हाँ, अगर सपोर्ट्स टूटते हैं, मामला बढ़ता है, CrudeOil के प्राइसेस जेन्युइनली और स्पाइक करते हैं तो चीज़ें बिगड़ेगी, तो वहाँ पे आप शॉर्ट कर सकते हो। इसके अलावा रेलवे stocks जैसे अभी आपको मैं बता रहा था, अगेन आप थोड़ा अपना रिसर्च कीजिए। Then Adani ports, इन कुछ पॉइंट्स में, सेक्टर्स में, कुछ I T stocks में एक प्रॉफिट बुकिंग सेलिंग इम्पैक्ट आ सकता है। तो बहुत कुछ यहाँ पे नहीं शायद बदलेगा। बड़े सेक्टर्स जो हैं हमारे, जैसे कि बैंकिंग सेक्टर है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट जो stocks में वेटेज कम है उनमें फर्क पड़ सकता है। वो पर्टिकुलर स्टॉक अगर आप होल्ड कर रहे हो और अगर इस मामले से उस पर इम्पैक्ट है तो उससे आप एक बार निकल सकते हो। या डिप में अगर कोई स्टॉक ऐसा है जिसको इम्पैक्ट आया है, बट ये क्योंकि टेम्परेरी इम्पैक्ट होगा तो आप उसको लेने का भी सोच सकते हो। बट हाँ, ओवरऑल मैं नहीं मानता हूँ कि nifty को कोई बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा इससे। बट हाँ, क्योंकि जब तक टेंशन रहती है मार्केट को अनसर्टेनिटी पसंद नहीं है, हो सकता है इस न्यूज़ के कारण थोड़ा सा मार्केट हमारा सबड्यूड रहे और चढ़ने में उतनी तेजी ना दिखाए जितना कि हम पहले एक्सपेक्ट करने लग गए थे अभी फ्राइडे को दो दिन पहले जब मैंने आपके लिए एनालिसिस किया। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। हरे कृष्णा।